वीरियनास करने के बाद कमजोरी महसुस होती है, कुछ करने का मन नहीं करता, पूरा बदन टूटा टूटा रहता है और आप सोचते हैं कि आप सही काम कर रहे हैं, तो यह वीडियो आपके लिए है, इस वीडियो को लास्त तक ध्यान से सुनना हेड़फोन लगा लेजिए और उसके बाद समझने की कोशिश कीजिए कि मैं आप लोगों को क्या समझाना चाहता हूँ क्या आपने कभी धियान दिया है कि वीरियनास करने से पहले आपको कितना अच्छा महसूस होता है और वीरियनास करने से कुछ टाइम पहले आपके दिमाग में उर्जा एक जगाई खटी हो जाती है और आप उस उर्जा का गलत तरीके से इस्तेमाल करते हो जैसे कि आपका मन करता है गंदी वीडियो देखने का आपका मन करता है गंदे आर्टिकल देखने का उनको पढ़ने का और आपको मजा आता है क्या आपको पता है कि जब भी आप कोई गलत काम करते हैं तो आपके दिमाग से एक कैमिकल रिलीज होता है और उसी कैमिकल को दुबारा रिलीज करने के लिए आप गलत काम करते हैं जब आप हस्त मैथुन करते हैं तो हस्त मैथुन करते टाइम जब आपका वीरिय निकलता है उस टाइम पर आपको कुछ सेकंड के लिए बहुत ही जादा मज़ा आता है उस कुछ सेकंड के मज़े के लिए आप अपनी पूरी जिंदगी खराब करने पर तुले हुए हो क्या आपको पता है कि हमारे वीरिय में कितने सुकराणों होते हैं जब आप हस्त मैथुन करते हैं हस्त मैथुन करने के बाद जो आपका सीमेन निकलता है वो तेन एमेल निकलता है और एक एमेल सीमेन में तकरीबन 20 मिलियन सुकराणों होते हैं आप समझ सकते हैं कि पूरे वीरिये में इतने सुक्राणू आप वेस्ट कर रहे हैं। और उन 200 सुक्राणू में से अगर एक भी सुक्राणू एक के अंदर चला जाता है, तो उससे आप एक नया जीवन इस दुनिया में ला सकते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आप किस तरह की उर्जा को बरबाद कर रहे हैं एक ऐसी उर्जा को बरबाद कर रहे हैं जिस उर्जा से हम इस दुनिया में एक नया जीवन ला सकते हैं लेकिन इस दुनिया में सबसे बड़ी कमी ये है कि अगर आप किसी को समझाने बैठोगे, सबसे पहले उसके दिमाग में यही आएगा कि ये कितना बड़ा ग्यानी है, दूसरों को ग्यान दे रहा है, लेकिन उनको ये नहीं पता है कि जो ग्यान हम आपको दे रहे हैं, या ज जिन्दगी बरबाद हो जाएगी और आप इस देश के बारे में तो अलगी बात है अपने माबाप के बारे में भी कुछ भी नहीं कर पाएगे तो सबसे पहले मैं आप लोगों के ये बता देना चाहता हूँ कि आज कल की जो जनरेशन है उनकी सबसे बड़ी प्रोब्लम ये है कि उनको सब कुछ पता है और जिनको सब कुछ पता होता है कभी भी वो ये नहीं कहते कि हाँ हमें सब कुछ पता है और आज कल तो situation ये हो गई है कि internet के जमाने में आप practically ना किसी चीज़ को experience करके सिर्फ theoretical सुनके आप सोच लेते हैं कि आपको सब कुछ पता है लेकिन जब तक आप उन सब चीजों को experience नहीं करोगे आप नहीं पता कर पाओगे कि क्या ये सही है और क्या ये गलत है theory और practical में बहुत जादा फर्क है तो मैं आप लोगों को सिर्फ यही समझाना चाहता हूँ कि आप जो वीरियनास करते हैं उसकी क्या कीमत है उसकी वो कीमत है naturally जो चीज होती है इस दुन्या में जो उपर वाले ने बनाई है उसकी कोई भी कीमत नहीं है क्या आपको पता है कि scientist अभी तक सिर्फ ये चीज में लगे में है जो इनसान है अगर वो मर जाता है उसका जिन्दा कैसे कर सकते हैं लेकिन ऐसा कभी भी संभाव नहीं होगा क्योंकि जो उपर वाले ने चीज बना दी है वो naturally कभी भी चीज natural तरीके से ही complete हो सकती है आप unnatural तरीके से उस चीज को नहीं कर सकती है इसलिए यह जो वीरिये है यह natural है हमारी body में बनता है हम इसको ऐसे ही भाद एते हैं लेकिन इसकी कीमत के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानते कि इसकी कीमत असलमें है क्या इसकी कीमत को आपको अच्छी तरह से पता है कि हम इस दुन्या में जो आए हैं वो इसी process के जरिये से आये हैं और कोई न कोई ऐसा pump होगा जिससे की हम पैदा हुए हैं तो आप यह जान सकते हैं कि जिस वीरिये को आप ऐसे ही नालियों में बाहर हैं उसकी क्या कीमत है यह priceless पुराने जमाने के बारे में तो आपने सुनाई होगा कि उनकी जिन्दगी बहुत लंबी हुआ करती थी वो 100 साल से उपर भी जी लेते थे 70, 80 साल, 90 साल उनकी नॉर्मल लाइफ थी लेकिन आज कल के टाइम में आपने देखा होगा कि सिर्फ 40, 50, 60 50 साल तक तो बहुत ही कम लोग जा रहे हैं उसी के हिसाब से चलते रहते हैं उनको कुछ भी देखना होगा तो मुबाइल में देखते हैं अब वो बहार की जिन्दगी तो जैसे लोग बाग भूली गए हैं और एडल्ट वीडियोस देखना इन सब चीजों को देखकर के युवाओ का जो दिमाग है पूरी तरह से बरबाद हो चुका है तो दोस्तों मैं आप लोगों से सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि हो सके तो अपनी लाइफ को चेंज करने की कोशिस कीजिए इस दलदल से बाहर निकलने की कोशिस कीजिए समझने की कोशिस कीजिए और देखिए कि आपके सामने अभी पूरी जिन्दगी पड़ी है अभी इन चीजों के चक्कर में बिल्कुल भी बनाएं वीरियनास ना करें और अपनी उरुजा को बचा कर रखे किसी अच्छे काम के लिए तो दोस्तो आई होप आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर देना मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में इसी चैनल पर बहुत ही जल जब तक के लिए थाएंगि सोमस ठेक केर और बबाबाए